साल दुलहन बनने वाली है ये पांच बॉलिवुड हसीनाएं कोई सालों से बॉइफ्रेंड के साथ पत्नी की तरह कर रही है मजे तो किसी ने दुनिया से छिपा रखी थी अपनी लव स्टोरी अब अचानक से कर दिया शादी का एलान लिस्ट में तीसरे नंबर वाली हसीना तो 50 साल की उम्र में फिर से बनने जा रही है दुलहन अपने से कई साल छोटे इस एक्टर को प्यार के जाल में उलजा कर करने वाली है दूसरी शादी, आईए, जानते हैं इस लिस्ट में किस-किस बॉलिवॉड एक्टरेस का नाम शामिल है नमबर पांच अनन्या पांडे बॉलीवूड एक्टर चंकी पांडे की बेटी और हाल में मशहूर हुई बॉलीवूड अभिनेत्री अनन्या पांडे और एक्टर आदित्य रॉय कपूर ने भी अपने रिश्टे को दुनिया के सामने कुबूल कर लिया है दोनों साथ में वेकेशन पर जाते हैं और फिल्मी पार्टियों में भी एक साथ नजर आते हैं अनन्या ने कॉफी विद करण के दौरान ये भी कहा था कि शादी के बाद वे हनीमून पर आदित्य रॉय कपूर के साथ कहा जाना पसंद करेगी हालां कि बीच में दोनों के ब्रेक अप की खबरें भी सामने आई थी लेकिन फिर से दोनों एक साथ देखे गए हैं बॉलिवुड में धमाकेदार शुरुआत करने वाली एक्ट्रेस जाहनवी कपूर का करियर कुछ खास रफतार तो नहीं पकड़ पाया लेकिन इन दोनों जानवी कपूर की शादी की खबर सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रही है बताया जा रहा है कि जाहनवी अपने एक्स बॉइफरेंड शिखर पहाडिया के साथ दोबारा रिलेशन में आ गई और दोनों अकसर साथ में देखे जाने लगे हैं बॉलवुड इवेंट्स और फैमिली सेलिबरेशन में भी दोनों साथ पहुँचते हैं शिखर का जानवी के पिता बोनी कपूर से भी अच्छा तालमेल है हाल ही में दोनों ने कई मंदिरों के दर्शन किये और भगवान का आरशिवाद लिया जिससे अंदाजा लगाया जा रहा है कि दोनों साल के आखिर तक शादी कर लेंगे अर्जुन कपूर और मलाइका अरोडा की शादी का तो फैंस को सालों से इंतजार है दोनों इस बारे में कई बार बातें भी कर चुके हैं हाल में ही कौफी विद करण में अर्जुन कपूर ने कहा था कि वो शादी से जुड़े सवाल का जवाब मलाइका के साथ मिल कर देंगे दोनों एक दूसरे के परिवार के भी काफी क्लोज हैं हालांकि मलाइका अरोडा अर्जुन कपूर से उम्र में काफी बड़ी है, इसलिए सोशल मीडिया पर उनके इस रिष्टे का काफी मजाग भी बनाया जाता है। इन दिनों साउथ एक्टर सिधार्थ के साथ रिलेशन में हैं, दोनों ने कुछ दिन पहले ही अपने रिष्टे को ऑफिशियल किया है और साल के अंत तक दोनों शादी भी कर सकते हैं। आलांकि अदिती उम्र में सिधार्थ से बड़ी है और उनकी ये दूसरी शादी होगी। बताया जा रहा है कि अदिती काफी लंबे समय से सिधार्थ के साथ लिविंग रिलेशन्शिप में रह रही है। साउथ सिनेमा के साथ साथ बॉलिवुड में धमाल मचाने वाली बाहुबली एक्ट्रेस तमना भाट्या ने एक्टर विजय वर्मा के साथ साल 2023 में अपने प्यार का एलान किया था। दोनों वेब सीरीज, लस्ट स्टोरीज 2 की शूटिंग के दौरान करीब आये थे। इसके बाद से ही दोनों चर्चाओं में बने रहते हैं। दोनों के फैंस को भी इनकी शादी का इंतजार है। उम्मीद है कि इस साल ये होट जोडी शादी कर सकती है। तमन्ना के फैंस को उनकी शादी का बेसबरी से इंतजार है। इस से पहले इस साल की शुरुआत में बॉलिवुड अभिनेतरी रकुल प्रीत ने भी अपने लॉंग टाइम बॉइफ्रेंड जैकी भगनानी के साथ साथ तेरे लिए थे। इन पाँच बॉलिवुड हसीनाओं के अलावा और कौन सी अभिनेतरी इस साल शादी कर सकती इस बारे में आप क्या सोचते हैं वीडियो के कमेंट में जरूर बताएं।